आप लोगों का दिन बहुत ही बड़ी अरा होगा एनिवेज आज हमारे पास आई है आप जानते हैं कि हमारे पास भी एक Hyundai i10 Grand Nios है उसके साथ भी comparison करेंगे बट फिलहाल इसका आप ओवराल देख लेते हैं किया क्या changes हुए है इसका जो लोगो है अब जो है वो बहुत फ्लश हो गया है पहले थोड़ा मैटल जो स्टांड आउट करता था अब नहीं है अब बिल्कुल फ्लश हो गया है बोडी के लगबाग आप कह सकते हैं बोडी का पाठ ही हो चुका है अचा बहुत अंट्रेस्टिंग पॉइंट है बहुत सारे लोग यह feedback दे रहे थे प्रोजेक्टर हेड्लाम्प्स अब आपको आपको आइटन जो है उसके हर वेरियंट में आपको मिल जाएंगे प्रोजेक्टर हेड्लाम्प्स पेसिकली इस अगुड साइन फाइनली हाइंडाय सुन रही है अगर हम साइड प्रोफाइल की बात करें लगबग गारी वैसी ही है जैसी जो लास्ट यर वाली आइटन थी तो चेंज एलाओ वील्स चेंज हुए है अफकोर्स एलाओ वील्स में एक नया ही लुक दिया गया है लिटल बिट मोह प्लेलर प्लें के प्रोफेलर होते हैं वैसा उसका एक लुक आने लगा है और साइड प्रोफाइल इस प्रॉइम पॉन्ट इस गाड़ी का विच आई सी इस दो करविचल लाइन्स हाव बिटल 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 इंग्रेसिव अगर पीछे आएंगे इरफान अगर मेरे को फॉलो करेगा बाक साइड में अब आपको एक प्रॉमिनेंट ब्रेक लाइट यहां मिल जाती है तो बैसिकली आइग यह लुक क को बुला जाता है इट्स अनलीफ भॉट यह लुक को बुला जाता है अट अलीफ अलीफ ऑट लोक पर लुक कुष गुर्ट यह लुक्स और इंग्राइट थी हैं प्रोंट बीक्ड़ी लुक्त अब इवर तो लोग यह जो सुच माद आईएंगे तब आपको जाएंगे न अब चलो जल्दी से अंदर चलते हैं और अंदर जाके देखते हैं कि क्या-का चेंजिस हुए है। ओके, तो पहले यहां से बात कल लेते हैं, अफकोर्स, लुक्स वाइस में बहुत जादा चेंजिस नहीं है। I see the AC vents, वही Mercedes वाला लुक है, very good, looks very, very premium. Again, यहां पे start-stop button है, of course, यह Asta model है, top model है, तो start-stop button यहीं दिया है इनोंने, again, interaction control अप यहां से उफ कर सकते हैं, headlight का dial है, वो यहीं पे है, अब cruise control भी आ गिया है, finally, आपके Hyundai Grand i10 में, which is a very welcome feature, बहुत सारे लोग, I mean, हम लोग 2023 में हैं, most of the car companies, अब देने लगी है, cruise control, so Hyundai is no exception, of course, अगर आप देखें कि इसका यह भी जो, I guess, steering पे जो, लोगों का design था, पहले भी थोड़ा stand-out करता था metal था, अब वो flush हो गया है, मतलब part of the steering हो गया है, वो उतना hindrance नहीं देगा, again, जो steering है, that is also three-spoke, which is a little bit more sporty, which is good, आप उसको उपर नीचे कर सकते हैं, tilt is telescopic, इसमें नहीं है, basically, जो layout है, वो same है, to the Hyundai i10, last year model C, the 2022 model थी, 2023 model थी, sorry, 2022 model थी, वो भी सब layout ऐसे ही है, इसमें wireless charger आ जाता आपके पास, USB Type-C का एक port आ जाता है, 12-Watt का charger आगे ही यहां पे आता है, और on top of which, you also get USB Type-A, handbrake, gear, manual गाड़ी है, so obviously, again, the gear is very-very smooth, अभी गाड़ी आँ नहीं है लेकर फिर भी बहुत smooth है movement में, which is very-very good, and then you have the dashboard, little space, यहां पे आपको मिल जाती है, which is also very-very good, manual IRVM है, और आपको ORVM भी, आप auto-adjust को यहां से कर सकते हैं, now, because यह Asda top model है, तो आपको इसके साथ request sensor भी मिल जाता है driver side पे, अब आए पीछे आते हैं, आप पीछे की space के बारे में बात करें तो, जो front की driver side की seat है, वो मेरे height के according adjusted है, so let's have a look, let's sit down, again, good space यह है, मेरे हिसाब से भी adjusted है, फिर भी अच्छी काशी space है, good knee room, again, thigh support भी बहुत अच्छी है, बहुत बढ़िया है, it's a good, compact car है, but ऐसा नहीं लग रहा है के बैटके के AR Clustrophobic हो रहे है, अच्छा एक और मज़दार safety point, finally, Hyundai ने अब i10 में, और उनके जितने भी models है, starting in 2023, अब standard 4, minimum 4 airbags आएंगे, जो हमारी वाली i10 है, जो पिछले साल की थी 2022 model, उसमें आते थे 2 airbags, but अब Hyundai ने pledge किया है और standardized कर दिया है, सेफटी को लेकर mind में, अब जितने भी Hyundai के models है, no matter कौन सा model आ पिकप करेंगे, standard में आपको 4 airbags गाड़ी में आना mandatory हो चुका है, which is a good welcome feature, again, इसमें AC vents आ जाते हैं यहां पे, and आपको USB, नहीं तो 12V का charger यहां मिल जाता है, hand grip आपको यहां मिल जाता है, और reading light यहां पे top पे है, चली आप डिकी में चलते हैं, और डिकी में देखते हैं कि क्या के changes, डिकी में आया है, जाते हैं, all right, so, यह है इसकी boot, basically, boot में वही फंडा है, जो हर बार होता है, again, i10 was always known for having a good space, आप इसमें अराम से 2 suitcases रख सकते हैं, standard size के, और आपके जो tyre है वह नीचे है यहां, bottom में आपको tyre मिल जाता है, वह standard steel rim के साथ आता है, spare tyre है, so we can't expect to have alloy wheels in that also, आपकी आपको इसके अंदर ऐसके कुछ रही है, but space बहुत अच्छी कासी है, parcel tray आपको आपको आजाती है यहां पे, which is also a very good feature to have, आप आप गाडी का जो डिक्की है, आप अराम से हाथ से नीचे पूल कर के, उसको नीचे पूल कर सकते हैं, that's all we have, अब आपको अगले वीडियो में हम compare करके बताएंगे, last year के model के साथ, और इस साल के model के साथ, कि क्या-क्या changes उसमें आए हैं, लेकिन जाने से पहले अगर आज के वीडियो आपको अच्छा लगा हो, तो प्लीज सब्स्ट्राइब, like, share, comment, घंटा, तबा दीजेगा, मिलते हैं आपको कल की वीडियो में, until then, do take good care of yourself, bye!